हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग इस झालर को रिपेयर करना सीखेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से ज़रूर देखिए। और इसमें मैं आपको सिर्फ दो ही स्टेप बताऊंगा इसको ठीक करने के लिए। सबसे पहले इसको आपको चेक कर लेना है इसमें कि कहीं से वायर जो है टूटा या कटा तो नहीं है। और दूसरा नंबर हम लोग इस, इसमें जो बल्ब फ्यूज होगा उसको हटा करके और उसको डायरेक्ट जोड़ेंगे। तो यही दो स्टेप है। चलिए इसको हम लोग रिपेयर करना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए इस झालर को हम लोग हटाते हैं यहाँ पे और इसको खोलते हैं। दोस्तों यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ चेक करना। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं इधर तो कटा नहीं है कहीं। और इसी तरह हम लोग शुरू से लेकर लास्ट तक ऐसे चेक करते जाएंगे कि कहीं कटा तो नहीं है। दोस्तों ये जो झालर है इसमें मैंने शुरू से लेके लास्ट तक देख लिया है, इसमें कहीं भी वायर जो है कटा नहीं है। अब इसमें हम लोग बल्ब को चेक करेंगे कि कोई बल्ब इसमें से फ्यूज नहीं है। इसमें क्या होता है कि दोस्तों बीच में से कोई भी अगर एक बल्ब फ्यूज हो जाता है तो उसी की वजह से जो हमारा झालर है वो ख़राब हो जाता है, जलता नहीं है। तो हम लोग चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों इसको मैं आपको दिखा नहीं सकता बल्ब के अंदर यहाँ से, क्योंकि मोबाइल से जो है दिख नहीं रहा है इसमें अंदर। तो हम लोग इधर से स्टार्ट करेंगे। और अगर आप अपना झालर जो है लाइव अगर आप बनाएंगे तो उसमें आपको दिखाई देगा। इसको हम लोग ध्यान से देखेंगे, इसी में कोई बल्ब जो है फ्यूज होगा, उसी की वजह से जो हमारा झालर है वो ख़राब हो गया है। अगर आपको इस तरह नहीं दिखे तो आप अपने झालर पे इस मोबाइल का फ्लैश जला करके और इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको दिख जाएगा।
दोस्तों, ये जो बल्ब है इसमें हमारा फ्यूज हो गया है। अंदर से क्या होता है कि जो एलिमेंट लगा होता है उसमें से कट जाता है, इस तरह से फ्यूज हो जाता है। तो इस बल्ब को हम लोग क्या करेंगे, आपको जो इसमें से बल्ब फ्यूज हो गया होगा इस तरह से करके और इसको छील लेना है आसानी से, इस तरह से छिल जाता है ये, और इसको आपस में जोड़ देना है। दोस्तों, अब इसके प्लग को हम लोग इसमें बोर्ड में खोस के और चेक करेंगे कि जल रहा है कि नहीं। ये हमारा जो है बोर्ड में खोस दिया है फिर भी, तो ये देख सकते हैं ये अभी भी नहीं जल रहा है। इसके प्लग को मैंने बोर्ड में खोस दिया हूँ फिर भी नहीं जल रहा है। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ से जो बल्ब हटाए थे फिर इसके आगे से हम लोग चेक करेंगे कि फिर कोई बल्ब और नहीं फ्यूज है इसमें से। दोस्तों, ये जो हमारा बल्ब है ये फ्यूज हो गया है, अंदर से इसका एलिमेंट टूट गया है। तो इसको भी हम लोग यहाँ से निकालेंगे इस तरह से, और इसको भी छील करके इस तरह से, और इसको आपस में जोड़ देंगे। अब फिर इसको एक बार चेक करते हैं जल रहा है कि नहीं। ये हमारा ये रहा इसका प्लग, इसके प्लग को मैंने बोर्ड में इस तरह से खोस दिया। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं ये जो हमारा झालर है जल तो रहा है मगर फिर भी इसमें कमी है। आप देख सकते हैं कई सारा बल्ब इसमें नहीं जल रहा है। तो इसमें क्या है कि अभी भी कोई बल्ब फ्यूज है, इसलिए कुछ का जल रहा है कुछ का नहीं जल रहा है। तो फिर और भी इसको हम लोग आगे टेस्ट करेंगे, इसको निकालते हैं बोर्ड से, और जहाँ तक हमने इसका चेकिंग किया था उसके आगे से हम लोग टेस्ट करेंगे इसमें। दोस्तों, इसमें एक और तोड़ेंगे और इसको छील करके यहाँ पे जोड़ लेंगे और फिर इसको हम लोग देखते हैं जल रहा है कि नहीं।
ये रहा इसका प्लग। अब इसको हम बोर्ड में लगाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे फाइनली हमारा रिपेयर हो चुका है, सारा बल्ब जल रहा है। अब जिसको, अब जिस बल्ब को हमने यहाँ से निकाला है, इसमें टेपिंग करके और उसको सही कर दूँगा मैं। तो इसी तरह से आप अपना जो ख़राब झालर है उसको रिपेयर कर सकते हैं। अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।